Hello friends, NEET 2017 Newton laws of motion and friction के इस क्वेश्चन के लिए पहला हिंट वीडियो आपने देखा जिसमें मैंने आपको बताया कि आपके लिए सबसे ज़रूरी है कि आप सबसे पहले इसका एफबीडी बनाएं। अब दूसरा हिंट देने से पहले क्या करना है, आपको इस एफबीडी को देखकर पहले तो इनकी equation of Newton second law लिख लेनी है। मतलब ये इक्विलिब्रियम में है तो इक्विलिब्रियम सिचुएशन में क्या होगा कि इन पर नेट फोर्स ज़ीरो होगा। जैसे m के लिए मैं लिखूं तो ऊपर की तरफ फोर्स क्या है, टेंशन, और नीचे की तरफ फोर्स क्या है, mg। इसी तरीके से थ्री एम वाले के लिए ऊपर की तरफ फोर्स कितना है, के एक्स, और नीचे फोर्सेस लग रहे हैं टी और थ्री एम जी। अगर टी का वैल्यू हम यहाँ रखते हैं तो ये हो जाएगा फोर एम जी। अब मेरा दूसरा हिंट क्या है, आपने ये इक्वेशन बना लिए तो दूसरा हिंट है कि फंडा क्या लगेगा। तो ये वैल्यूज़ निकालने से हमारा क्वेश्चन सॉल्व होने वाला नहीं है। इसके बाद मैं आपको हिंट दे रहा हूँ। हिंट ये है कि आपको पता होना चाहिए कि ये जो क्वेश्चन में कटिंग बोला है इसका क्या मतलब होता है। अगर क्वेश्चन बोलता है स्ट्रिंग इज कट, एक चीज़ तो ये मानिए कि जिसको आप काटेंगे उसका फोर्स तुरंत ज़ीरो हो जाएगा। अगर स्ट्रिंग कट किया है तो टेंशन ज़ीरो हो जाएगा, अगर स्प्रिंग कट करते तो स्प्रिंग फोर्स यानी के एक्स ज़ीरो हो जाता। लेकिन दूसरी पॉइंट यहाँ पे जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको आपको याद रखना है, समझना है कि जब आप स्ट्रिंग को कट करोगे तो टेंशन भले चेंज हो जाए, ज़ीरो हो जाए, लेकिन के एक्स पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, यानी के एक्स जो है वो कांस्टेंट की तरह से बिहेव करेगा, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा। अब इसके पीछे डेप्थ है कि भाई हमारी जो स्प्रिंग होती है उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी स्टोर करने की कैरेक्टरिस्टिक है, तो आपके ये जो छोटे-मोटे झटके हैं इससे स्प्रिंग पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उल्टा हुआ होता कि आपकी स्प्रिंग कट की गई होती और स्ट्रिंग से ये बात पूछी जाती तो बिल्कुल ऐसा शो नहीं करती स्प्रिंग, आपकी स्प्रिंग कटते ही कहाँ पहुँच जाती, ज़ीरो पे, और स्ट्रिंग यानी रस्सी उसकी टेंशन भी तुरंत क्या हो जाती, चेंज हो जाती, क्योंकि स्ट्रिंग जो है, रस्सी जो है वो पोटेंशियल एनर्जी स्टोर नहीं कर सकती, इसलिए उसमें तो चेंज तुरंत आएगा, चाहे वो खुद कटे या स्प्रिंग कटे। लेकिन स्प्रिंग के साथ ऐसा नहीं है, स्प्रिंग पर जब तक खुद की कोई कटिंग नहीं हो रही है तुरंत कोई ओवरऑल इफेक्ट नहीं आता। हाँ, रस्सी को आपने काटा है तो रस्सी की टेंशन तुरंत क्या हो जाएगी, ज़ीरो। तो ये मेरी तरफ से आपको सेकंड हिंट है कि फंडा क्या लगेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो please like, share and subscribe my channel और नोटिफिकेशन BELL icon दबाना ना भूलें ताकि नेक्स्ट अपलोड और सभी इंपॉर्टेंट अपडेट आपको टाइमली मिलते रहें।